नमस्कार, दूरदर्शन उत्तराखण्ड के शाबाश उत्तराखण्ड कार्यक्रम में आपका स्वागत है। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं उत्तराखण्ड के जाने माने नाट्य कलाकार यानी कठपुतली विधा के शिक्षक, प्रशिक्षक और स्क्रिप्ट राइटर हमारे इस स्टूडियो में मौजूद हैं मार्कण्डेय प्रसाद गैरोला, जिन्होंने उन्नीस सौ पिचासी से लेकर के सन 2003 तक पूरे देश भर से लेकर के उत्तराखण्ड राज्य के गांव-गांव में कठपुतली नृत्य नाटिकाओं का प्रदर्शन किया है। इन्होंने नाटिकाओं का प्रदर्शन ही नहीं किया, विषय विशेषज्ञों पर जैसे मद्य निषेध हो गया, शिक्षा हो गया, कन्या भ्रूण हत्या हो गया, स्वच्छता हो गया आदि विभिन्न विभिन्न मुख्य विषयों पर इन्होंने नृत्य नाटिकाएं बनाई है और उनका प्रदर्शन किया है। ऐसा उनके बारे में कहा जाता है कि लगभग उत्तराखण्ड के पाँच हज़ार स्थानों पर उन्होंने कठपुतली का प्रदर्शन किया है। वो कठपुतली के बहुत जानकार हैं, जिन्होंने कठपुतली स्क्रिप्ट राइटिंग में राष्ट्रीय लेवल का खिताब भी हासिल किया है। हम उनका दूरदर्शन स्टूडियो में स्वागत करते हैं और उनके साथ उनके जो बहुत विशेष सहयोगी रहे हैं, जिन्होंने कठपुतली नाट्य गायन में अपनी एक पहचान बनाई है, सुनील बेसारी। हम सीधा स्टूडियो में मुखातिब होते हैं गैरोला जी से कि कठपुतली हमारे प्रदेश का नृत्य नहीं है, राजस्थान का बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छा नृत्य नाटिका कठपुतली माना जाता है, लेकिन उत्तराखण्ड में गैरोला जी ने इसको गांव-गांव में स्थापित किया है। तो हम सीधे गैरोला जी से बात करना चाहते हैं कि आपको क्या लगा कि नृत्य नाटिका ही कठपुतली के माध्यम से गांव-गांव में पहुंचाया जाए, तो हमारे दर्शक गैरोला जी आपसे जानना चाहते हैं।
मैं सबसे पहले तो दूरदर्शन उत्तराखण्ड का हार्दिक दिल से स्वागत अभिनंदन करता हूँ, जिन्होंने हमें यहाँ पहली बार आने का शुभ अवसर दिया। तो सबसे पहले हमने उत्तराखण्ड में जो ये कठपुतली का कार्यक्रम शुरू किया, ये एक समता संस्था के माध्यम से किया, जो जिसका हेड ऑफिस चक्रोता में था। उनके माध्यम से हमने ये कार्यक्रम गांव-गांव में संचालित किए। कठपुतली कार्यक्रम एक ऐसा कार्यक्रम रहा जिसमें लोगों को कई विषयों पर जानकारियाँ प्रदान की गई, जैसे नशाखोरी पर, साक्षरता पर और आपके पर्यावरण पर, स्वच्छता पर। ये कठपुतली एक ऐसा माध्यम रहा जिससे लोगों का एक तो मनोरंजन इससे बना और जल्दी से जिस चीज़ के बारे में हम लोगों को जनता के बीच में, गांव वालों के बीच में इस बात को रखना चाह रहे थे, वो जल्दी से ही उनके समझ में भी आ जाता था कठपुतली के माध्यम से। तो मुझे लगा कि कठपुतली कार्यक्रम एक ऐसा माध्यम रहा जिसमें गांववासियों ने काफ़ी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया।
तो इसको आप अपनी भाषा में करते थे या हिंदी में, किस तरह से लोगों को?
हाँ, इसको कुछ अपनी भाषा, लोकल भाषा जो रवाई की है, उसका भी प्रयोग किया गया और कुछ कुछ जो है हिंदी में भी इसका नाटक नाटक जैसे चलाए तो हिंदी का भी प्रयोग किया गया इसमें।
जी। तो इसकी कोई कहानी या कोई गीत इस तरह से?
हाँ ना, नाटक तो इसमें ऐसा हुआ कि इसमें पाँच सात दस बारह आदमियों की एक टीम होती है। अब अकेला संभव नहीं है कठपुतली के माध्यम से दस बारह आदमियों की एक टीम होती है। वो कठपुतली के माध्यम से जैसे इसमें कठपुतली लेडीज़ है, जेंट्स है, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, इस सब प्रकार के इसमें कठपुतलियाँ होती हैं। तो इसके माध्यम से जो रोल जिसका है वो वहाँ पर उसको दर्शाया जाता है। यहाँ पर तो संभव नहीं है, लेकिन वहाँ पर उसका अलग से एक स्टेज, एक मंच होता है। उस मंच के माध्यम से लोगों को इसकी नाटिकाएँ दिखाई जाती हैं।
तो इसका गायन होता है मतलब?
इसका गायन भी है, जैसे नाटक चल गया उसके बाद इसका गायन भी है।
तो कैसे मतलब कैसे गाते हैं उसको, क्या गीत, कैसे किस तरह के गीत होते हैं?
हाँ, गीत भी इसका चलता है कि कहाँ पर थोड़ा सा कहाँ
कैसे गीत होते हैं वो? लोकगीत होते हैं या हिंदी वाले गीत होते हैं, या आप अकेले गाती हैं या आपकी पूरी टीम गाती है?
नहीं, इसको तो हम लोग ऐसा गाते हैं कि जैसे जिसके पास जो कार्यक्रम है, जहाँ पर जो जिसका कार्यक्रम ख़त्म होता है वहाँ पर वो गाना भी शुरू करता है।
तो सुनील आपके साथ रहता है?
सुनील बेसारी जी भी मेरे साथ रहते हैं, ये भी उसका गायन करते हैं। जैसे सुनील जी स्वच्छ स्वच्छता पर हम लोग कार्यक्रम करते हैं, उसका ये गाना ज़रा आप पेश करें एक।
जी जी, हमने गैरोला जी के साथ बहुत सारे कार्यक्रम कठपुतली प्रोग्राम किए हैं और विशेष मेरी भागीदारी गाने की तरफ रही है। नाटक में भी हमने काम किया है, कठपुतली भी चलाई है। तो जैसे आपने स्वच्छता पे बोला सर, तो स्वच्छता पे हमने अपने रवाई जौनसार की भाषा को लेकर हमने गीत बनाए, जो हमने लोगों को घर घर में जाकर और गली गली में जा कर के गाया, ताकि लोगों के समझ में आए कि हमको स्वच्छता रखनी चाहिए, अपने भारत देश को, अपने उत्तराखंड प्रदेश को सफल बनाना चाहिए। तो मैं दो लाइन वो गाने की गा दूँ पंचोली जी।
पर इसमें आप कठपुतली को भी नृत्य कराएंगे क्या इस गाने में?
हाँ, कठपुतली का भी होता है जी।
कराएंगे तो ज़रूर, पर उसके लिए हमारे पास उस हिसाब का मंच नहीं है।
पर थोड़ा सा तो आप कठपुतली को दिखा सकते हैं दर्शकों को।
हाँ, तो थोड़ा गुरुजी आप कठपुतली ले लेंगे और मैं गाना शुरू करता हूँ।
हम्म हम्म हाँ हाँ। ये जो कठपुतली कार्यक्रम है इसमें हमारा एक स्टेज होता है, उस स्टेज के माध्यम से इसको हम लोग दिखाते हैं।
जी जी
अब ये तो यहाँ पर संभव नहीं है, फिर भी इसका जो कार्यक्रम है ये हमारा जो स्टेज पर जाएगा वो इस तरह से जाएगा। और जो भी सुनील जी आप बेसारी जी एक गाना जरा स्वच्छता पर गाइए।
जी, स्वच्छता पर। हम्म, सुन गाँव की बेटी बोरी, साफ रख्या धनी गाँव को पानी। सुन गाँव की बेटी बोरी, साफ रख्या धनी गाँव को पानी, साफ रख्या धनी गाँव को पानी।
जय गाँव में गंदगी की होंदु वास, ते गाँव में बीमारी को होंदु राज। हो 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 हाँ। जय गाँव में गंदगी की होंदी वास, ते गाँव में बीमारी को होंदु राज। बीमारी होना से गाँव बचाणो, साफ रख्या देनी गाँव को पानी। सुन गाँव की बेटी बोरी, साफ रख्या देनी गाँव को पानी, साफ रख्या देनी गाँव को पानी।
तो ये स्वच्छता अभियान पे आप इस तरह का अच्छा,
जी गाना तो बहुत लंबा है सर, पर समय के आधार से दो लाइनें।
पर आप और भी गाना गाएंगे। तो गैरोला जी, जी आपने भी कठपुतली का नृत्य करवाया है, तो ये कठपुतली आप राजस्थान से खरीदते हैं क्या?
हाँ हाँ। हम्म। ये राजस्थान से नहीं पंचोल जी, ये हम स्वयं हाथ से बनाते हैं।
नहीं सर।
कैसे, ये पूरी विधा के बारे में हमारे दर्शक जानना चाहते हैं।
हाँ, इसका ये है कि ये जो अब तो इसका बड़ा आसान तरीका है, क्योंकि जब हम इसको कार्य को शुरू किया उन्नीस सौ पिचासी छियासी में, तो गांव में बड़े मुश्किल से तो पेपर नहीं मिलते थे, रद्दी नहीं मिलती थी। इस समय तो हर जगह उपलब्ध है। तो इसको सबसे पहले हम रद्दी इकट्ठी करते हैं, पेपर को।
हाँ, हमारी सारी टीम।
तो पेपर इकट्ठा किया कि उसकी कटिंग करी, कटिंग करके पानी में इसको भिगाया।
अच्छा, तो आप अकेले इस काम को करते हैं?
नहीं, हम मेरे साथ जो टीम है वो भी वो भी करते हैं, लेकिन हम इसके विशेष वो रहे क्योंकि हमने इसका जो परीक्षण किया था, फिर टीम के साथ मिल साझा किया इसको, तो सब लोग अब ट्रेन हैं।
जी जी जी।
तो इस पेपर को जो है शाम को काट करके भिगा दिया, और भिगाने के बाद इसको जो फिर इमाम दस्ते पर कूटा जाता है बारीक करके, और उसमें जो है वो मेथी, मेथी जो है उसको पीस करके बारीक उसमें मिलाया जाता है।
अच्छा। जी।
इसका मिश्रण करते हैं, इसको इमाम दस्ते में मिलाया जाता है। उसके बाद ये सख्त हो जाता है। फिर जब ये हम पोपेट इसको तैयार करते हैं तो उसके बाद ये जब सुखाएंगे इसको तो बड़ा सख्त हो जाता है। ये जो आप देख रहे हैं ये बिल्कुल सख्त हो गया है, ये बिल्कुल पत्थर।
जी। अच्छा।
हाँ, ये जो है मेथी से सख्त हो गया। हाँ जी।
अच्छा, तो मेथी और
और इसके जो कपड़े हैं, इसकी जो पैरवार है, सब हम लोग सब हाथ से बनाते हैं।
ये पूरा पहाड़ी ड्रेस आपने बनाया?
जी जी हाँ जी हाँ जी।
बिल्कुल पहाड़ी ड्रेस है, नहीं तो हम तो इसको राजस्थानी भी बना सकते थे अगर किसी दूसरे राज्य में होता है, लेकिन उत्तराखंड के लिए उत्तराखंड वेशभूषा पर इसको के आधार पर इसको आधारित पर बनाया गया इसको कि नथुली भी जो है पहाड़ी साइज़ की है, इसके जो वस्त्र हैं, इसका जो पहनावा है, डांठू है, ये सब उत्तराखंड के बेस पर इसको तैयार किया गया।
और ये नथुली भी, ये सोने की है क्या नथुली?
सोने की तो अब इसको दिखाया गया है जी।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
हाँ
तो ये इस तरह से आप बनाते हैं, लेकिन विषय को कैसे चुनते हैं आप? क्योंकि आपको तीन घंटे का नाट्य कहानी कोई सुनना नहीं चाहेगा। कठपुतली के माध्यम से आप तीन घंटे को पंद्रह मिनट में कैसे आप इस कहानी
हाँ, तो इसमें ये रुचि लोग भी स्वयं लेते थे पंचोली जी कि जिस नाटक को हम शुरू कर रहे हैं, सपोज हम जो है पर्यावरण पर कोई नाटिका शुरू कर रहे हैं, तो नाटिका को शुरू करते ही लोगों के मन में भी कुछ जिज्ञासा उत्पन्न हो जाती है कि वास्तव में ये बात सही है।
जी। जी।
लोग इसमें पहले बहुत भ्रमित थे अंधविश्वास पे थे लोग कि बच्चे हो रहे तो हो ही रहे हैं कि हम क्या करें।
अच्छा।
तो इस बारे में भी हमने लोगों को काफ़ी इस नाटिका के द्वारा समझाया कि आप लोग अगर इसका परिवार परिवार नियोजन करवाएंगे तो बच्चे नहीं होंगे।
अंधविश्वास।
नहीं तो गांव में ये मान के चल रहे थे कि जी ये तो भगवान की देन है, ये तो होते रहते हैं।
यानी कि कठपुतली के माध्यम से जो आपने नाटक तैयार किया है कि परिवार नियोजन जरूरी है, बच्चों में फासला जरूरी है, और कठपुतली को भी बनाया आपने, और उसी जितने आपके कार्यक्रम होते हैं उसके अनुसार आप कठपुतली को भी ईजाद करते हैं।
कट हाँ जी, जरूरी है, इससे बिल्कुल हाँ। बिल्कुल
इसका मतलब ये हुआ।
जी जी जी।
बिल्कुल जी जी।
तो इसका भी गीत होगा।
इसका भी गीत है, स्वच्छता पर भी है।
तो जो परिवार नियोजन या स्वास्थ्य को लेकर कोई गीत है तो ये सुनील आपके साथ पूरा रहता है।
हम्म, हाँ बिल्कुल, सुनील जी भी मेरे बराबर है।
तो सुनील जी सुनाएंगे इस गीत को।
हाँ, स्वास्थ्य पे।
जी जी जी।
हाँ,
मैं आपको, आपने परिवार नियोजन की बात की है तो परिवार नियोजन पे ही, क्योंकि मुझे इशारा मिलना चाहिए इधर से हमारे मार्कण्डेय प्रसाद गैरोला जी का कि किस विषय पे गाना गाना है।
परिवार नियोजन, हाँ परिवार नियोजन,
ये थोड़ा सा मेरी बचपन से रुचि रही कि मैं गाने को तोड़ मोड़ के ज़रूर उसको फिट कर देता हूँ नाटक के साथ,
अच्छा।
हाँ।
अपनी जो हमारे कठपुतली नाटक होते हैं उनके साथ में फिट कर देता हूँ।
जी।
तो परिवार नियोजन पे दो लाइन गाता हूँ। हो हो मेरा सबा साथियों, नई युवा
ये कठपुतली को आप फिर से कर दिखा सकते हैं।
इसमें इसमें फिर वही है बस, इसमें अलग अलग से कार्यक्रम होते हैं, अलग अलग पोपेट होते हैं।
भाइयों, हो मेरा सबा साथियों, नई युवा भाइयों, परिवार नियोजन को संदेश तुमके आइगो, परिवार नियोजन को संदेश तुमके आइगो, नए त जुटांदी साधुण उत्तराखंड सरकारे साधन पूछण के नरसा, गाउँ गाउँ दी घूमे तुमके एथु के वास्ता भाइयो चलाया साक्षरता अभियान, नुक्कड़ नाटक करी शिक्षा मनोरंजन होंदो ध्यान।
अब हमें तो एक ही दिखाना पड़ेगा ये।
हो मेरे हो मेरा सबा साथियों, नई युवा भाइयों, परिवार नियोजन को संदेश तुमके हाइगो। इसमें क्या होता है, हमारा पूरा साज बाज होता था साथ में, हारमोनियम, ढोलक, डफली, फिर राग के साथ गाया जाता था सब सारी चीजें।
हाँ,
तो मतलब कठपुतली का बड़ा इम्पैक्ट है अगर आप इसका इसके माध्यम से।
बहुत इसका प्रभाव था। जी जी।
तो अब तक आपने कितनी जगह इसका प्रदर्शन किया है कि उन्नीस सौ पिचासी से लेकर के आप बताए बताया जा रहा है और सन 2003 तक।
हमने जो इसका कार्यक्रम जी उन्नीस उन्नीस सौ पिचासी से दो हज़ार दो तक जो है ये कार्यक्रम किया।
जी।
जी, तो ये लगभग लगभग पाँच हज़ार गांव तक हमने इस कार्यक्रम को किया।
अच्छा।
आपके रवाई घाटी, जौनसार बावर और जौनपुर, जौनसार, जो जितना भी एरिया है, सारे लगभग लगभग पूरे गांव में हमने ये कार्यक्रम किए। और उत्तराखण्ड के अलावा हमने उत्तर प्रदेश में भी इसको करने का एक बार, एक दो बार मौका मिला।
उत्तराखण्ड के और जगह में भी।
हम लखनऊ में भी गए थे। लखनऊ में भी इस कार्यक्रम को हमारा बड़ा दिलचस्प से लोगों ने देखा, क्योंकि पूरा सेट था ये और उसके माध्यम से बड़ा अच्छा लोगों ने जो इसको पसंद किया और इसका जो प्रभाव था ये जनता पर दिखा भी, गांव वासियों पर।
पर आप तो हाँ, ये तो है कि अब आजकल लोग स्वास्थ्य को लेकर के बड़े जागरूक हुए हैं, तो कहीं ना कहीं जन जागरूकता अभियान का एक असर रहा है।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल जी।
लेकिन आप बड़े विशेषज्ञ हैं कठपुतली को लेकर के। वर्तमान दौर में जो आधुनिक युग है, आजकल टेक्नोलॉजी है, आप कह रहे थे कि उस ज़माने बहुत कुछ चीज़ें नहीं थी, यानी कि कैमरे भी शायद।
हाँ, हम लोगों ने जो ये कार्यक्रम शुरू किया बड़ी विषम परिस्थितियों में किया। उस समय लाइट की कोई व्यवस्था नहीं थी।
ना ना।
ऐसे दूर दराज के गांव थे जहां पर लाइट की सुविधा नहीं है। कई गांव अभी भी अछूते हैं जहां लाइट नहीं है। तो हम लोगों ने बिना लाइट के और बिना उसके जनरेटर के, ये कोई या जनरेटर की सुविधा नहीं उपलब्ध थी। इस समय तो सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं, उस समय कोई भी सुविधा ऐसी उपलब्ध नहीं थी और पैदल था। अब तो हर गांव में गाड़ियां हैं, उस समय बिल्कुल पैदल जाना पड़ता था।
आपके पर्वत द्रोणी भीतरी।
जो सामान है उसको भी अपने कंधों पे डाल करके गांव में जाना पड़ता था। बहुत दूर दूर गांव में, मोरी जैसे ब्लॉक विकासखंड में, बहुत दूरस्थ क्षेत्रों में हम लोगों ने कार्यक्रम किए। तो फिर भी उसके बावजूद भी लोगों ने इसको बहुत अच्छे ढंग से पसंद किया। अब तो मैं ये नव नई पीढ़ियों से भी अनुरोध करना चाह रहा हूँ कि अब अगर लोग इससे जुड़े तो उनके लिए ये बहुत सुनहरा अवसर भी है।
जी। जी।
तो बड़ा आसान है कि लोगों को पेपर भी आसान से मिल रहे हैं गांव में, गांव तक जो है पेपर आ रहे हैं, क्योंकि दिक्कत पहले पेपर की भी थी।
जी। जी।
गांव में कौन पेपर पढ़ता था।
पेपर मतलब इसको अखबार, पुराने अखबार से इसको बनाया जाता है।
ये अखबार अखबार अखबार
हाँ हाँ
अच्छा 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 अच्छा।
पेपर जी हाँ,
जी जी।
जी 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 जी।
रद्दी, अब ये आराम से लोगों को मिल जाता है।
मिल जाते हैं। जी।
अच्छा, दूसरी बात यह है कि लोगों को आने जाने की भी सुविधाएं हैं।
जी।
आप लोग कहीं कई गांव एक दिन में कवर कर सकते हैं।
जी। सरकारी विभाग का मतलब है कि जैसे सूचना एवं लोक संपर्क विभाग, गीत एवं नाटक पर नाटक प्रभाग।
सूचना एवं लोक संपर्क विभाग से नवयुवक जो है संपर्क करें तो गीत एवं नाटक प्रभाग से इससे भी नवयुवक अगर जुड़े और इस कार्यक्रम का फ़ायदा उठाएं और गांव-गांव में जा कर के लोगों को इसकी शिक्षा दें तो ये एक मैं समझता हूँ बहुत बेहतरीन शुभ अवसर है।
जी। नाटक प्रभाग। हाँ। जी। बेहतरीन बेहतरीन हो सकता है।
जी जी।
पुनः जन जागरण हो सकता है इस कठपुतली के माध्यम से।
हम्म।
जी। तो इसके जो अब अब तक के जो प्रभाव हैं आपके नज़र में, क्योंकि आपने तो पाँच हज़ार से भी अधिक जगह इसको किया है और ऐसा भी बताया गया आपके बारे में कि आपने एक हज़ार कलाकारों को आपने कठपुतली को बनाने का और उनको कठपुतली स्क्रिप्ट लिखने का भी उनको ट्रेनिंग दी है।
हम्म। हम्म, हम्म, बिल्कुल जी जी। हाँ, जोड़ा है। हम्म। बिल्कुल जी जी।
उनमें से सुनील जी भी आपके साथ
हाँ, सुनील हैं, हाँ कई
जी जी।
मौजूद हैं एक।
लोग हैं जी जी।
तो इसका प्रभाव सुनील जी थोड़ा आपकी तरफ हम जाना चाहते हैं कि आप इतने लंबे समय से, यानी कि ये लगा लो कि उन्नीस सौ पचानवे से आप भी, नब्बे से भी आप गैरोला जी के साथ जुड़े हुए हैं, तो आपको क्या लग रहा है इसका प्रभाव पड़ा है समाज में और आज इसकी ज़रूरत है या नहीं है?
जी हाँ, नब्बे से नब्बे से जी।
पंचोली जी, इसकी आज भी समाज में बहुत बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि आज हम दूसरी संस्कृति की ओर भाग रहे हैं। घर में, गांव में मतलब ऐसे ऐसे कार्यक्रम होते हैं जिससे हमारे समाज पर दुष्ट प्रचार हो रहा है। और रही सरकार की योजनाओं की बात, तो जो हमारे दूर दूर के गांव हैं उनको अभी पता ही नहीं है। माने बात है कोरोना ही महामारी चली, उसका ही पता नहीं पूरा कि इसका क्या पालन करना है, ठीक। और जैसे हमारा शिक्षा का, हमारे अभी जो दूर के गांव हैं, जैसे आप हम मोरी या क्षेत्र में जाएंगे तो अभी दूर के ऐसे ओस्त्रा, पवानी ऐसे गांव हैं जहाँ के बच्चे अभी भी स्कूल नहीं पढ़ पा रहे हैं जी।
जी।
तो उसके लिए अगर ये नाटक हम जब घर घर में जाके उनको समझाएंगे कि स्कूल पढ़ना ज़रूरी है, ठीक, लड़का लड़की में भेद नहीं रखना चाहिए, तो यदि हम इस जन जागरण को पुनः कठपुतली के माध्यम से करें और अपने गीतों के माध्यम से करें तो अवश्य कुछ ना कुछ इसका लाभ होगा।
आपने सुनील जी अभी कोरोना का नाम लिया है और उन्नीस सौ पिचासी से गैरोला जी को ये से कठपुतली नृत्य नाटिका को कर रहे हैं, तो इसका मतलब कोरोना के लिए भी आप लोगों ने काम किया है।
जी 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 बिल्कुल, मैंने आ, आ,
कोरोना पे हाँ नया
तो कोई गीत है उसका क्या?
बिल्कुल बिल्कुल पंचोली जी, गाना तो बहुत बड़ा बनाया मैंने, और ये दो लाइनें आपके लिए।
गाना है।
हम्म, कोरोना महामारी पहली बार दुनिया में मच गए हाहाकार, कोरोना महामारी पहली बार दुनिया में मच गए हाहाकार, ना दवाई ना इलाज सुधी ना घूम्या तू सैरू बाजार, ना दवाई ना इलाज सुधी ना घूम्या तू सैरू बाजार, कोरोना से ना डरिया तू पालन लॉकडाउन करिया तू, कोरोना से ना डरिया तू पालन लॉकडाउन करिया तू, कोरोना महामारी पहली बार दुनिया में मच गए हाहाकार, ना दवाई ना इलाज सुधी ना घूम्या तू सैरू बाजार।
क्या बात।
गाना सर बहुत लंबा है, पर समय के हिसाब से कभी फुर्सत से अगर म्यूजिक के साथ इस इन चीज़ों को लेके आएंगे तो और अच्छा लगेगा।
हाँ नहीं सार
तो आप दोनों का कहने का मतलब ये समझ में आया है कि आज कठपुतली का जो स्तर है वो बहुत ऊंचा है और कठपुतली की आज ज़रूरत है।
बहुत ऊंचा है, ज़रूरत है।
इस इसका मतलब है कि इसमें संसाधन
गांव में अभी भी हमको लोग बोलते हैं क्योंकि ये जो बंद हो गया कार्यक्रम तो ये नहीं चल पा रहा है, तो अभी भी लोग हमको पूछते हैं जी गैरोला जी क्या बात है, ये कठपुतली कार्यक्रम क्यों नहीं हो रहा है।
हम्म जी,
अभी भी अभी भी लोग जो है इस पर काफ़ी रुचि रख रहे हैं।
पर आप बिजी हो गए, आप दूसरे काम में बिजी हो गए।
अब हम लोग इस काम से हट करके दूसरे काम में आ गए। 2002 के बाद हम 2003 में फिर गांव ग्राम सभा के काम में भी उलझ गए, कुछ ग्राम सभा की भी जवाबदारी मिली
जी प्रधान जी हो गए, प्रधान जी
अच्छा
तो
थे जी, पूर्व
अच्छा अच्छा अच्छा।
अब फिर थोड़ा सा हट गया था कार्यक्रम से।
प्रधान रहे।
तो गैरोला जी पूर्व प्रधान भी हैं, तो इसका मतलब आपको गांव की जो विकास की योजना है उसके बारे में आपको ज़्यादा जानकारी है।
जी हाँ जी हाँ जी। नहीं अब जो थी
तो इसको लेकर के आपने पहले नुक्कड़ नाटक प्रस्तुत किए, तो शायद आपकी आदर्श ग्राम सभा भी होगी, ये हम विश्वास करते हैं।
जी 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 बिल्कुल जी, इसमें कोई शक नहीं है। जी जी
लेकिन एक दूसरी बात है कि जब कठपुतली की ज़रूरत भी है, कठपुतली भी संसाधन कम लगते हैं, तो आज लोग कठपुतली कर रहे हैं या कठपुतली नृत्य नाटिका हो रही है या नहीं हो रही है, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है?
अब इसमें तो मेरा ये कहना है, अपना व्यक्तिगत विचार ये है कि लोग अगर नव पीढ़ी जुड़े तो चल तो सकता है, लेकिन आजकल मैं नहीं देख रहा हूँ कि ये कार्यक्रम कहीं चल रहा है। अब ये हम नहीं लग रहा है, क्यों सुनील जी आपने?
इसका क्या क्या वजह हो सकती है?
अब इसका वजह तो यह है कि एक तो शायद ये है कि जो नवयुवक लोग हैं वो भी जुड़ना नहीं चाह रहे हैं, या उनको कोई जानकारी नहीं है, या सरकार के द्वारा कोई ऐसे कोई अभियान चले जिससे नवयुवकों को प्रेरित किया जा सके। अब लोगों को या तो जानकारी का अभाव है।
तो आप लोगों ने मद्य निषेध पे भी कार्यक्रम किए, शिक्षा पे भी कार्यक्रम किए, बालिका शिक्षा पे भी कार्यक्रम किए, कन्या भ्रूण हत्या पे भी कार्यक्रम किए और मद्य निषेध
जी, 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 जी। जी, सर, जी।
वृक्षारोपण पर है,
वृक्षारोपण पे भी कार्य किए। तो वृक्षारोपण वाला गाना एक हो जाए जाते जाते जी।
हाँ, पर- पर्यावरण पर। गोंदी जा लो आटुले मेरी ये मधुली बांदा ले गोंदी जालू ले आटू मेरी मधुली बांदा ले गोंदी जालू ले आटू मेरी मधुली बांदा रे बारी गोंगो माली जाणू ये मधुली बांदा रे बारी गोंगो माली जाणू ये मधुली बांध तोंडाल्यू न कट हे कट मेरी मलूली
और माधुली बांध। अंत में समय की नज़ाकत को देखते हुए अंत में जाते जाते गैरोला जी भी एक गीत, क्योंकि इतना आपने इतने सारे कार्यक्रम किए हैं और हमारे दर्शक आपसे भी सुनना चाहते हैं कि क्या दरअसल मार्कंडेय प्रसाद गैरोला जी ने काम किया है।
जी, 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 जी।
उत्तराखंड देवभूमि देख दो, उत्तराखंड देवभूमि देख दो, हाय कन भलू लगदु भुला तेरा सो,
हे भुला तेरा सो, हे भुला तेरा सो,
हे भुला तेरा सो। उत्तराखंड देवभूमि देख दो, उत्तराखंड देवभूमि देख दो, हाय कन भलू लगदु भुला तेरा सो, हे भुला तेरा सो। तीर्थ यख बद्री केदार, गंगोत्री की कनी बहार, तीर्थ यख बद्री केदार, गंगोत्री की कनी बहार, यमुनोत्री की कनी बहार, बर्फ जनु बर्फ जनु चांद जन दिखांदु छ, बर्फ जनो चांद झिल मिलाणु छ, हाय कन भलू लगदु भुला तेरा सो, हे भुला तेरा सो, हे भुला तेरा सो, हे भुला तेरा सो।
धन्यवाद।
तेरह सौ मार्कंडेय प्रसाद गैरोला जी और सुनील बेसारी जी।
ये हमारी एक जौन रवाई जौनपुर की एक भाषा है कि तेरी सौ, मतलब आपकी कसम है कि रवाई जौनपुर और हमारा जो उत्तराखंड है ये बहुत सुंदर है, इसमें कोई दोहराई नहीं।
जी। सुंदर है। और गैरोला जी और सुनील जी, हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहते हैं।
धन्यवाद आप लोगों का।
और अगली बार हम दूसरी शख्सियत से ऐसी किसी और कहानी को लेकर के प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।